तो क्या हल चाल सश्रेकाल मैं हूँ नियोन मैं नो इम सॉरी तो दोस्तो आज सब से पहले बात कर लेते हैं एल्विश यादव के बारे में तो गाइस एल्विश यादव ने अपनी गाड़ी पोर्श को कुछ अलगी कलर कर वा ली है आप उनकी कार को पेचान भी नहीं सकते आप इस क्लिप में देखी आज आम को बता हूंने कि अपनी पॉर्श के डिलिफिर मैं अभी तक अपनी फॉर्च नहीं देगी पर्श बीनी देगी गाड़ी देख ही निए आपनी टाइमों पार चूपर में घृट निनिक आज वाड़ी आज नहीं हो गाई श्रीवाइब एक वर बतातो और एक वर बतातो इसमें क्या हो और अट अगर को यह पाई पूरी गारी करा भाई चेंटू बता वाई इसमें इसमें बता होगा ला वाई डिटेइल रिभी दो वाई पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा गाइस यह है आपने अलग अलग इसके बाद बात करते हैं फुक्रा इंसान के बारे में तो गाइस फुक्रा इंसान ने जैसे ही उनकी मदर के चेनल पर व्लोग रिस्टार्ट किया तो उन्होंने नियोन में का इंट्रो से व्लोग के शुरुवात की आप यह क्लिप देखिए इस पर नियोन में ने भी रियक्ट किया आप इसखिल्ट में दे कि उन्होंने क्या कहा आज तो फुक्रा भाई इंट्रो दे दिये तो चली ब वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं तो फुस्ट जब आनम लोग बात करने वाले फुक्रा इंसान क्यी बारे में तो आपे उनसे काफी सारे question पूछे गए थे एक जगा ये topic उठा था कि इनको fans की तरफ से तो बहुत support मिला लेकिन कुछ एसे भी creator थे जो उनके close थे लेकिन वो भार आकर देखे तो उनकी तरफ से उन्हें कोई support नहीं मिल रहा था और guys दोनों तरफ भी support नहीं बलकि वो एक दम one side support कर रहे थे तो फुक्रे इंसान इस कारण से थोड़े disappointment भी थे और उन्होंने क्या कहा अब बिल्कुल आपका नाम ही नहीं ले रहा आपको support ही नहीं कर रहा तो वो चीज़े कहीं नहीं ऐसे बूरी लगते हैं और फिर देखते हैं कि audience इतना प्यार कर रही है तो फिर ऐसे लगते हैं कि अरे यार तेल ले भाई जब जंता जिस जो जो है वो सारी understanding है मैं पहली बार बोल रहा हूँ I'm so sorry to anyone जिसको मेरी तरफ से एक भी गाली सुनने को यह मिली एक भी मतलब मैक्स्टन को मैंने इतना देखा कि उसको 24-24 घंटे गाली उसने सुनी है तो मतलब दिल से मैरा sorry है उन लोगों को जिनको गाली बड़ी क्योंकि मैं ऐसा बंदों में हमेशा यह चातों की हर इंसान प्यार करे प्यार बाटे आगे जो तो आपको पता होगा कि फुक्रा इंसान एक इंटर्वी में बोले थे कि एल्विस यादव को तो अपनी फेवरेट एक्टरेस आलिया भट की तरफ से अप्रिशेशन मिल गया लेकिन मुझे सोनम बाजवा की तरफ से फोलो बेक मिल जाए तो वो एसे ही मस्ती कर रहे थे तो उनके फेशेंस ने जाकर सोनम बाजवा के कमेंट में जाकर इस्पेम करने लगी कि फुक्रा इंसान को फॉलो बेक कर दो ये चीद देखकर सोनम बाजवा की तरब से भी रेक्षन आए उन्होंने क्या कहा आप खुद सुनिए इसके बारे में फुक्रा इंसान ने क्या बताया तो नेक्षम बात करते हैं आसिस चंचलानी के बारे में तो आसिस चंचलानी एक बंदे के उपर घुशा है दर असल गाइस आसिस चंचलानी एक नोर्मल सा ट्विट किये थे जिसमें लिखा था जवान भी चलेगी टाइगर भी चलेगी सालार भी चलेगी डंकी भी चलेगी सब कुछ चलेगी तो इस पर एक बंदे ने कमेंट किया बस तेरी वीडियो नहीं चलेगी तो इस पर आशिस चंचिलानी ने कुछ नहीं कहा लेकिन एक बंदे नहीं लिख आशिस नहीं चलेगा सिर्फ तो इस पर आशिस चंचिलानी को ग के नाए हमें कमेंट करकर जोरू बताए आज के लिए इतना ही मिलते हैं किसी अगले वीडियो में थेंक्यू